गुजरात में रेलवे पुलिस ने एक बेहद ही चौंकाने वाला किस्सा पकड़ा है, जिसमें एक मुस्लिम युवक ने अपनी पहचान बदल करके हिंदू पहचान बना करके कई लड़कियों के साथ फ्रॉड किया है, उनका सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन किया है, ये ऐसी भी बातें सामने आ रही हैं। और इंटरेस्टिंगली एक दूसरे केस की जांच करते हुए ये मामला जो है पूरा सामने आया, लेकिन इस बड़े पूरे किस्से का पर्दाफाश हुआ है और किस तरह से ये मामला सामने आया, हम बात करेंगे वेस्टर्न रेलवे के एसपी बलराम मीना जी से। ये बताइए सर कि ये जो हमने सुना ये पूरा मामला, आप I think एक छोटी सी चोरी की जांच कर रहे थे और उसमें ये रिविलेशन सामने निकल के आए, पूरा केस क्या था वो?
बेसिकली एक रेलवे में वंदे भारत के अंदर एक लैपटॉप चोरी का केस आया था हमारे सामने और उस केस के डिटेक्शन के सिलसिले में हम लोगों ने सारे तरह सीसीटीवी देखना, उस ट्रेन के अंदर कौन ट्रेवल कर रहे थे उन सब की हिस्ट्री निकालना, जो डिब्बे के अंदर उनके मोबाइल नंबर्स को चेक करना, वो सब कर रहे थे। उसी दरमियान ये ध्यान पे आया कि जो व्यक्ति चोरी करके ले गया उसको हम लोगों ने ढूंढ लिया और जब इसी बंदे से हमने संपर्क किया, हाँ मेरे पास में ये लैपटॉप का बैग आ गया है। प्रोबेबली जब हमने बाद में इससे पूछ परछ करी तब पता चला कि ये इसने क्यों एक्सेप्ट किया था, क्योंकि इसको ये डर था कि अगर पुलिस ने इन्वेस्टिगेट करते हुए अगर मेरे घर तक पहुंच गई, Aligarh तक, तो हो सकता है मेरा सारा भांडा फूट जाएगा। इसीलिए ये खुद जब हमने इससे कहा तो ये खुद सहर्ष हमारे पास अपना लैपटॉप, वो लैपटॉप जो चोरी का था वो लेके पहुंच गया।
मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि ये इसलिए लेके आ गया ताकि जो ये इम्पर्सोनिफाई करके घूम रहा था अपने आप को वो रिवील ना हो जाए,
रिवील नहीं हो जाए। बाकी इसको डिटेक्ट करने में और इसको इन्वेस्टिगेट करने में हम लोगों ने इस तक पहुंचने में अच्छी खासी मेहनत की थी। हमने काफ़ी सीसीटीवी चेक किए थे, काफ़ी नंबर्स चेक किए थे। फिर फाइनली जब हमारे पास आया तो ये उस टाइम पर भी अपने आप को आर्मी का मेजर बता के ही हमारे साथ डील कर रहा था। पर हम लोगों ने जब इसके क्रेडेंशियल्स वेरीफाई करना शुरू किया तो पता चला कि ये आर्मी में से निकाला जा चुका है और उसको हमने क्रॉस वेरीफाई भी किया आर्मी के कंसर्न ऑफिसर से, जहाँ इसकी यूनिट थी वहाँ से। उसी आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पे इसने रेलवेज़ में ट्रेवल किया हुआ था, उसका बेसिस पे एयर ट्रेवल किया हुआ था, बैंक के अकाउंट्स खुलवाए हुए थे। तो उन सब डिटेल्स में से हम लोगों ने काफ़ी डिग आउट की इन्फॉर्मेशन। तो शादी डॉट कॉम का भी एक एस्पेक्ट सामने आया। शादी डॉट कॉम से हमने डिटेल्स निकाली तो वहाँ पर काफ़ी महिलाओं के साथ में ये संपर्क में था।
मतलब इसने अपना प्रोफाइल वगैरह बनाया हुआ था
हाँ, वहाँ पे उस पर प्रोफाइल बनाया हुआ था और बिल्कुल वो जो आधार कार्ड था वो बेसिकली एक भरतपुर के व्यक्ति का है, उसका नाम हर्षित जादौन है और उस व्यक्ति को भी हमने ढूंढ लिया है और उसके बाद उसने भी अपनी तरफ से एक एफआईआर कल रात को दर्ज करवाई है।
और हिंदू नाम से।
तो उसका जो आधार कार्ड था उसकी फ़ोटोकॉपी उससे कहीं गुम हो गई थी और उस फ़ोटोकॉपी को इसने कहीं से जहाँ से भी इसको मिली थी उसके अंदर चेंजेस करके उसमें हर्षित जादौन की जगह हर्षित चौधरी डाल के उसका नंबर सेम रहने दिया और बाकी के सारे डॉक्यूमेंट्स क्रिएट किए।
जी, तो मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि अमूमन होता ये है कि अगर मान लीजिए लैपटॉप किसी के पास गलती से चला गया और वो आके जमा कराता है तो जनरली पुलिस को डाउट नहीं होता है। वो शायद वो भी इसी प्रिटेक्स्ट में आया होगा यहाँ पे, बट आप लोगों को शक कैसे हुआ इसमें?
हमें उस पर डाउट इसलिए हुआ क्योंकि उसने सबसे पहले अपने आप को आर्मी का मेजर बताया, जो कि वो हर जगह बताता था और यूनिफॉर्म में आर्मी में काम भी करता था और उसने कई जगह आर्मी के मेजर के तौर पे अपने आप को प्रोजेक्ट कर रखा था, पोज कर रखा था, तो उसका कॉन्फिडेंस अच्छा खासा था।
वो आर्मी में काम भी करता था।
बट लेकिन उसने जब हमने कहा कि यहाँ कैसे आए तुम, अगर आर्मी में मेजर हो तो, तो उसने बताया कि मैं छुट्टी पे हूँ। तो हम लोगों ने छुट्टी के ऑर्डर का उससे हवाला किया कि छुट्टी का ऑर्डर कहाँ है, छुट्टी का ऑर्डर मेरे पास घर पे रखा है, ऐसा उसने बताया। तो हमने और बाकी डिटेल्स मांगी उसकी, आधार कार्ड के साथ में उसके जो दूसरे डिटेल्स थे उनको मैच करना शुरू किया, तब जाके हमको आइडिया लगा कि ये बंदा झूठ बोल रहा है। और फिर हमने बैक चैनल से थोड़ा आर्मी के ऑफिसर्स के साथ में लाइजन करके जहाँ इसकी यूनिट थी वहाँ यूनिट में से पता किया तो डॉक्यूमेंट सामने आ गए कि इसको तो आर्मी में से पिछले जून जुलाई में निकाला जा चुका है।
तो निकाला क्यों गया था इसको आर्मी से?
इसको जो निकाला गया उसका ग्राउंड मेडिकल ग्राउंड बताया गया है, बट ये भी पता चला है साथ ही कि ये आर्मी के डिसिप्लिन और रूल्स एंड रेगुलेशंस को फ्रिक्वेंटली वॉयलेट करता था, तो उस वजह से आर्मी में इसका खुद का जो है काफ़ी कुछ रिकॉर्ड काफ़ी ब्लेमिश रहा है, वहाँ पर भी काफ़ी इसका रिकॉर्ड ख़राब रहा है।
तो फिर मीना साहब, ये कैसे पता चला कि ये इस तरह से लड़कियों को you know trap करने में इन्वॉल्व है और उनके साथ फ्रॉड कर रहा है, सेक्सुअली एक्सप्लॉइट कर रहा है?
जैसा मैंने आपको बताया कि हम लोगों ने इसकी पूरी प्रोफाइलिंग बनाना शुरू किया कि ये किस किस एस्पेक्ट से कहाँ कहाँ जुड़ा हुआ है और इससे इस आधार कार्ड को और इस पैन कार्ड को इसने कहाँ कहाँ यूज़ किया हुआ है। उसके बेसिस पे हम लोगों को एक जगह दिखाई दी जहाँ शादी डॉट कॉम का उल्लेख हुआ। शादी डॉट कॉम के कंसर्न ऑफिशियल्स के साथ हम लोगों ने कांटेक्ट किया। आ, मेरे पास डिटेल्स आ गई है सारी और बहुत ही चौंकाने वाली डिटेल्स हैं कि इस बंदे का खुद का फेसबुक और इंस्टाग्राम जो अकाउंट है वो इतना इसने अपने एक्टिवेट नहीं कर रखा है, लेकिन शादी डॉट कॉम के अकाउंट को इसने इतना एक्सप्लोर किया है कि लगभग सौ से सवा सौ महिलाओं के साथ में इसने एक्सप्लोरेशन करने की कोशिश की। उसमें से तीस चालीस के साथ इसका रेगुलर टच था और 15 से 20 के आसपास जो थी महिलाएं, उनके साथ में ये physically one to one meeting भी कर चुका था।
अच्छा।
और वो महिलाएं पूरे देश में अलग-अलग भागों से हैं, कोई बॉम्बे से है, कोई दिल्ली से है, आ, कोई Aligarh से हैं, कोई आ, आ, जो है जम्मू कश्मीर से हैं, इस तरह से।
नहीं तो ये सारी महिलाएं हिंदू ही हैं, ये कंफर्म हो गया?
नाइन्टी फाइव परसेंट, नाइन्टी फाइव परसेंट जो महिलाएं हैं वो हिंदू ही हैं, क्योंकि इसको अपनी खुद की आइडेंटिटी जो थी, जो मुस्लिम आइडेंटिटी थी, उसमें कभी कोई बहाना बनाने की ज़रूरत नहीं थी।
अच्छा।
और कहीं हमारे पास में ऐसी भी कुछ मुस्लिम महिलाओं की डिटेल्स आई हैं जो Aligarh से बिलोंग करती हैं, जिसमें इसने खुद अपने आप को कोई हर्षित चौधरी बताने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि वो जानते थे कि ये शहबाज है और महिलाएं भी मुस्लिम थी, तो इसके लिए ऐसी कोई ख़ास दिक्कत की बात नहीं थी।
बट इन महिलाओं के साथ किस प्रकार का इंटरेक्शन रहा, ये कुछ पता चल पाया?
इसमें आ, कुछ महिलाओं में से एक दो महिलाओं की डिटेल्स तो दो महिलाओं की डिटेल्स तो हमारे पास आई है कि इसने जो बैंक अकाउंट खुलवाया फोर्ज किए हुए डॉक्यूमेंट से Aligarh के अंदर, हम लोगों ने वहाँ बैंक के साथ भी संपर्क किया है। उन बैंक, उस बैंक के अंदर एक महिला के अकाउंट से लगभग सात से आठ लाख का ट्रांजेक्शन हो रखा है, जो बेसिकली ये अपने आप को ऐसे दिखाने की कोशिश करता था कि इसके ऊपर काफ़ी लोन हो गया है, काफ़ी इसके ऊपर देना हो गया है, इस वजह से ये काफ़ी परेशानी में है। और जिस महिला के साथ इसके अच्छे ताल्लुकात स्थापित हो गए थे तो उसने विश्वास में आके इसके साथ में फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस भी किए हुए हैं।
ओके। और इसके खिलाफ किसी महिला ने अभी तक फरियाद की है यहाँ गुजरात में या बाहर कहीं?
हाँ, इसमें एक बड़ी चौंकाने वाली बात सामने आई है जो Aligarh से ही सामने आई है। जब हमारी कस्टडी में था तो इसकी पूछताछ में पता चला कि इसने एक लड़की है वहाँ पर, उस लड़की से हिंदू नाम धारण करके शादी भी कर ली है और उस लड़की को Aligarh के ही एक किसी एरिया में मकान, किराए के मकान में रख रहा था ऑलरेडी, जबकि ये खुद रहने वाला भी Aligarh का है, इसकी खुद की वाइफ और बच्चे हैं इसके और अच्छी फैमिली से है। बावजूद इसके इसने वो एक स्टेप ले रखा था। जब हम लोगों के पास कस्टडी में था तो उस महिला के लगातार फ़ोन आ रहे थे, तब हमने उसके सामने ये सब डिटेल्स जो थी रिवील की कि ये बेसिकली हर्षित चौधरी नहीं है, इस व्यक्ति की वास्तविक डिटेल ये है। तब उसको ये पता चला एंड she was शॉक्ड।
तो उसके साथ धोखा हुआ।
हाँ, she was shocked. और उसके बाद उसने फिर वहाँ के एक बन्ना देवी पुलिस स्टेशन है Aligarh का, उसमें अपने जिस समय पे ये इंसिडेंट बना था उसके बेसिस पे एफआईआर करवाई है।
तो आप लोग क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? कुछ विक्टिम्स से आप संपर्क कर पाए हैं? क्या लोग सामने आने को तैयार हैं?
हाँ, हम लोगों ने जिनसे भी इसका पर्सनल रिलेशन था, जिनके साथ इसकी मीटिंग्स हुई थी, आना जाना, मिलना जुलना, बैठना, वो सब था, तो उन सबसे हमने कोशिश की है संपर्क करने की। और अपने मीडिया के मित्रों के मार्फत भी मैं बार-बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ इस चीज़ की कि किसी के भी साथ किसी भी तरह का फाइनेंशियल और फिजिकल एक्सप्लॉयटेशन हुआ है तो प्लीज़ कम फॉरवर्ड, और आप की जो भी फरियाद होगी उस फरियाद के बेसिस पे हम इसके अगेंस्ट में क्राइम रजिस्टर करके इन्वेस्टिगेट करेंगे। कोई कोशिश अभी तक जारी है जितनी भी महिलाएं हैं उनसे हम एक एक करके संपर्क कर रहे हैं, पर अभी तक कोई सामने आया नहीं है।
फिलहाल ये अभी आप ही लोगों की कस्टडी में है, तो आ, मतलब क्या लग रहा है इसके बातचीत के पैटर्न से, इसके बिहेवियर पैटर्न से किसी भी प्रकार का कोई रिमोर्स इसको, कोई ग्लानि कुछ?
शुरुआत में हम लोगों को जब इसका कस्टडी मिला था तो उसके टाइम पे जो रिमांड पूरा हो गया था 16 तारीख को, उसके बाद हम लोगों के सामने जो भी इन्वेस्टिगेशन में सामने मुद्दे आए थे तो हमने ऑनरेबल कोर्ट के सामने रखे थे और उसके बाद और रिमांड की डिमांड की थी, तो वो तीन दिन के रिमांड और हमको मिले हैं, फिलहाल हमारी कस्टडी में है। और पूछ परछ में जिस तरह से हमने इनसे इससे इन्वेस्टिगे पूछ परछ की है उससे लगता है कि ये काफ़ी दिमाग से बहुत ही मजबूत और जिसे कह सकते हैं कि झूठ बोलने में एकदम एक्सपर्ट, साथ ही साथ काफ़ी इंडोक्ट्रिनेट हो रखा है कि इसको कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है कि ये सब चीज़ें जो इसके साथ हुई है और इसको ऐसा रिमोर्स भी नहीं है। इसकी, इससे पता चलता है कि इसकी जो माइंड सेट है वो पूरी क्रिमिनल माइंड सेट से ही ये सब काम कर रहा था। इसको इस बारे में ये लगभग 2020 के बाद से ज़्यादा एक्टिव हुआ है।
और कब से कर रहा था?
उसके पहले एक बार सेना में फेसबुक और इंस्टाग्राम यूज़ करते हुए पकड़ा गया था, तब जाके इसके खिलाफ एक्शन हुआ था। डी डॉट कॉम के जो अकाउंट से 2021-2022 में बनाए गए।
शहबाज और हर्षित चौधरी इस वक्त अहमदाबाद रेलवे पुलिस की कस्टडी में है। जिस प्रकार से इसके डिटेल्स पुलिस को मिली हैं, पुलिस को ये लग रहा है कि ये अभी भी बहुत कुछ पुलिस से छुपा रहा है, क्योंकि जो डिटेल शादी डॉट कॉम से मिली है उस हिसाब से ये अब तक 128 से ज़्यादा लड़कियों के साथ अपनी आइडेंटिटी छुपा करके मिल चुका है, उनसे कांटेक्ट कर चुका है शादी डॉट कॉम के ज़रिए। और इसीलिए पुलिस अभी इसके बारे में और भी बहुत कुछ जानना चाहती है। इसीलिए करीब पाँच से ज़्यादा अलग-अलग टीम बना करके पुलिस ने राजस्थान, दिल्ली, जम्मू कश्मीर और यूपी में रवाना की हैं, ताकि इसके अलग-अलग जो सोर्सेज हैं, अलग-अलग जो ठिकाने हैं, वहाँ से इसके बारे में और ज़्यादा डिटेल्स निकलवाई जा सकें और उन विक्टिम्स को कांटेक्ट करके कन्विंस किया जा सके कि वो इसके खिलाफ सामने आए, ताकि पुलिस इसे ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा दिलवा पाए। कैमरामैन अमित राठौड़ के साथ निर्णय कपूर, IndiaTV, अहमदाबाद।